Hello everyone, I hope you all are fine. तो आज मैं आई हूँ प्रॉब्लम्स लेके related to chi square and our subject is fundamental of genetics semester one. तो जी यहाँ पर हम जो सबसे पहले फर्स्ट प्रॉब्लम डिस्कस करने लगे हैं वो है problem number 3.2, chapter number 3 में है ये प्रॉब्लम। तो इसकी स्टेटमेंट आप लोग अपने सामने रखिएगा। तो इस स्टेटमेंट में हमसे कहता है कि Mendel crossed pea plants that produce round seeds with those that produce wrinkled seeds and self-fertilize the progeny. तो यहाँ तक हमें पता लगा कि इस जो है क्वेश्चन के दो पार्ट्स हैं। फर्स्ट में जो है वो डोमिनेंट रिसेसिव का क्रॉस है और नेक्स्ट स्टेप में सेल्फ फर्टिलाइजेशन है। <clears throat> उसके बाद उसने हमें बताया कि in the F two, F two मतलब कि जब उन्होंने उनको सेल्फ फर्टिलाइज कर लिया तो जो प्रोजेनी आई उसमें 5474 जो थे वो राउंड सीड्स थे और 1850 जो थे वो रिंकल्ड सीड्स थे, ठीक है। तो उसके बाद उसने बताया है कि using the letters W for the seed texture and from the allele diagram Mendel cross showing the genotypes of the plants in each generation, are the results consistent with the principle of segregation? तो प्रिंसिपल ऑफ सेग्रीगेशन हमें यही कहती है कि जब हमारे पास गैमेट्स बनते हैं तो हर जो है वो इंडिविजुअल जो है वो पेरेंट से पेरेंट हर पेरेंट से एक गैमेट जो है वो नेक्स्ट जनरेशन में जाता है। ये हमारा प्रिंसिपल ऑफ सेग्रीगेशन होता है कि गैमेट्स जो होते हैं वो मतलब हर गैमेट में जो है वो पेरेंट हर पेरेंट से एक जो है वो जीन आती है। यह बात हमें भी पता है क्योंकि हम गैमेट्स बनाते हैं। तो अब ये क्वेश्चन इस तरह का है कि इसने इसमें हम उसने हमें बता दिया है कि सबसे पहले हमने राउंड और रिंकल को क्रॉस किया, जो जनरेशन है इसको सेल्फ फर्टिलाइज़ किया। तो आप बताएं कि इसके जो है इसकी जो रिजल्ट्स आ रहे हैं वो हमारे पास ये ये हैं। उसने हमें क्वेश्चन में बता दिया। तो हमसे कहते हैं कि क्या हमारे रिजल्ट सही हैं या गलत हैं। तो इस पर हमने जो है वो chi square के टेस्ट लगाना है। तो उसके लिए हमने सबसे पहले जो है वो क्रॉस करना है। आप देख रहे हैं मैंने सबसे पहले इसके सॉल्यूशन में राउंड और रिंकल का क्रॉस किया है। राउंड के लिए कैपिटल डब्ल्यू यूज़ किया है, रिंकल के लिए स्मॉल डब्ल्यू यूज़ किया है। तो इसके बाद हमने इसके गैमेट्स बनाए हैं। हर पेरेंट से एक चीज़ हमारे पास आई है। तो हमारे पास जो फर्स्ट जो जनरेशन आई है वो है capital W and small W, और इसकी जो फिनोटाइप होगी वो राउंड होगी because round is the dominant trait. ठीक हो गया जी। नेक्स्ट स्टेप में हमने इसको सेल्फ फर्टिलाइज करना है। आप लोग देख रहे हैं जैसे कि हमने किया हुआ है, इस पर कैपिटल डब्ल्यू स्मॉल डब्ल्यू और कैपिटल डब्ल्यू स्मॉल डब्ल्यू को हमने क्रॉस कराया है। फिर हमने दोनों की जो है वो गैमेट्स बनाए हैं। हर हर एक में जो है वो दो गैमेट्स आएंगे, कैपिटल डब्ल्यू और स्मॉल डब्ल्यू। फिर साइड पे मैंने पूरे स्क्वायर का हिंट दिया कि इस तरीके से हमने गैमेट्स को ऊपर नीचे लिख के चारों फिनोटाइप्स लिख लेने हैं कि क्या क्या है। तो अब जो मोस्ट इंपॉर्टेंट जो हमारे पास बात आ रही है वो है अबाउट के हमारे पास आ, हमारे पास इसकी रेशो क्या है, यानी ये जो फिनोटाइप आई है हमें हमने इसकी प्रोपोर्शन बतानी है, ये सबसे इंपॉर्टेंट बात है। तो आप लोग देख रहे हैं कि ये हमारे पास टोटल फोर फिनोटाइप्स आई हैं।
जो फर्स्ट थ्री हैं, capital W capital W capital W small W और कैपिटल डब्ल्यू स्मॉल डब्ल्यू, इन तीनों के जो फिनोटाइप है ना, फिनोटाइप मीन्स फिजिकल अपीयरेंस, ठीक हो गया। इन तीनों के जो फिनोटाइप्स है वो है राउंड। तो हम कह सकते हैं कि फोर में से थ्री की जो है वो हमारे पास राउंड है। तो आपको पता है कि इनको फ्रैक्शन की फॉर्म में हम थ्री बाय फोर लिखते हैं, तो हम कह सकते हैं कि three out of four individuals three are round, ठीक है। तो हम और जो हमारे पास रिंकल्ड है स्मॉल डब्ल्यू स्मॉल डब्ल्यू, वो हम कह सकते हैं वो सिर्फ एक ही है, तो हम कह सकते हैं one out of four individual is wrinkled. तो ये हमारे पास जो है ये हम एक्सपेक्टेड वैल्यूज़ निकाल रहे हैं। हमेशा जो हमें क्वेश्चन में दी होगी ना वैल्यू, वो होगी ऑब्जर्व वैल्यू जो साइंटिस्ट ने ऑब्जर्व की होगी, और जो हमने निकालनी होती है ना वो होती है एक्सपेक्टेड वैल्यू। और वो हम इस तरीके से निकालते हैं कि हम क्रॉसेस कराते हैं और हम मतलब काउंट करते हैं बहुत ही अच्छे तरीके से कि किस तरह जो हमारे पास किस प्रोपोर्शन में हमारी फिनोटाइप आ रही है। तो इस केस में हमने थ्री बाई फोर राउंड देखे हैं और हमने जो है वो वन बाई फोर हमने रिंकल देखे। तो जी ये हमारे पास रेशो आ गई कि थ्री बाई फोर राउंड है और वन बाई फोर जो है वो हमारे पास रिंकल्ड है। तो अब हमने इससे हमने जो निकालनी है नाज़रीन वो हमारी होगी एक्सपेक्टेड वैल्यू, और वो हमने इस तरीके से निकालनी है कि हमें क्वेश्चन में बताया गया है कि फाइव जो है हमारे पास फाइव सेवन वन एट जो है वो राउंड इंडिविजुअल्स हैं और वन नाइन ज़ीरो सिक्स जो है वो हमारे पास रिंकल्ड इंडिविजुअल्स हैं। तो इन दोनों को हमने जो है वो पहले प्लस कर लेना है ताकि हमें पता लग जाए कि टोटल फिनोटाइप जो हमारे पास इंडिविजुअल्स आए हैं, टोटल जो हमारे पास आए हैं वो कितने। तो इन दोनों को हमने प्लस जब किया तो हमारे पास आंसर आया seven thousand six hundred and twenty four. ठीक हो गया जी। ये जो मैंने, अब मैं आपको बताऊंगी कि इसको हमने एडअप इसलिए किया है क्योंकि हमने निकालनी है एक्सपेक्टेड वैल्यू। अभी तक हमने जो एक्सपेक्टेड वैल्यू निकाली है वो हमारे पास जो है फ्रैक्शन की फॉर्म है, यानी हमें पता है थ्री बाय फोर राउंड है, वन बाय फोर रिंकल्ड है, लेकिन हमें एक नंबर की फॉर्म में चाहिए कि एक्सपेक्टेड वैल्यू कितनी है, कि राउंड कितने और रिंकल्ड कितने हैं। इसके लिए हमने जो था वो हमने जो है इंडिविजुअल्स को टोटल किया कि टोटल नंबर ऑफ प्रोजेनी कितनी थी, वो हमारे पास seven thousand six hundred twenty four आई। तो इसमें से हमें पता है कि इस टोटल प्रोजेनी में से जो कि seven thousand six hundred twenty four है, थ्री बाई फोर हमारे पास राउंड है, तो हमने इसको थ्री बाई फोर से मल्टीप्लाई किया तो हमारे पास राउंड इंडिविजुअल्स आ गए five thousand seven hundred and eighteen. और हमें पता है कि seven thousand six hundred twenty four में से वन बाई फोर जो प्रोपोर्शन है वो रिंकल्ड सीड्स का है, तो इसलिए हमने इसको वन बाई फोर से मल्टीप्लाई किया तो हमारे पास one thousand nine hundred and six हमारे पास हमें पता लग गया ये रिंकल्ड सीड्स हैं, ठीक है। तो अब हमारे पास जो है वो राउंड और रिंकल्ड हमारे पास ऑब्जर्व वैल्यू भी है जो कि हमारे पास क्वेश्चन में है, और एक्सपेक्टेड वैल्यू भी है जो कि हमने अभी इस तरीके से फाइंड आउट किया। तो अब हमने इसके लिए chi square का एनालिसिस निकालना है जिससे कि हमें पता लगेगा कि जो हमें रिजल्ट्स आए हैं हमारे पास वो सही है या नहीं। तो इसके लिए हमने फार्मूला यूज़ करना है जी।
फार्मूला होता है जी जो है sum of observed value minus expected value इसका स्क्वायर ओवर एक्सपेक्टेड वैल्यू यानी जितने भी ट्रेट्स हैं उनके लिए ऑब्जर्व्ड और एक्सपेक्टेड वैल्यू को माइनस करके उसका स्क्वायर लिखें ऊपर और डिनोमिनेटर में एक्सपेक्टेड वैल्यू लिखें और इन सबको जो है वो सम आउट कर लें। तो आप देख रहे हैं कि chi square में हमने दो जो है वो फ्रैक्शंस बनाई हुई है। पहली फ्रैक्शन राउंड के लिए, यानी राउंड के लिए observed minus expected square over expected plus जो रिंकल्ड के लिए हमारे पास वैल्यू है observed value minus expected value जो हमने निकाली है one thousand nine hundred and six over expected. तो जी इस तरीके से राउंड ऑब्जर्व माइनस एक्सपेक्टेड का स्क्वायर ओवर एक्सपेक्टेड करके हमने chi square निकाली two point one nine three seven. इसमें हमारे पास जो नेक्स्ट स्टेप है वो है हमने डिग्री ऑफ फ्रीडम निकालना है। डिग्री ऑफ फ्रीडम इस तरह से निकालना है जो हमारे पास जनरेशन आई हैं, यानी इस केस में हमारे पास आप ऊपर देख रहे हैं चार जनरेशन आई है। जब हमने सेल्फ फर्टिलाइजेशन कराई है ना तो हमारे पास चार इंडिविजुअल्स आ रहे हैं, तो इसमें से हम वन माइनस कर देंगे तो हमारे पास डिग्री ऑफ फ्रीडम आ जाएगा। इस केस में फोर है तो फोर में से हमने वन माइनस किया तो थ्री आ गया। ये हमारी degree of freedom. Degree of freedom हम नेक्स्ट क्वेश्चन में डिस्कस भी करते हैं कि ये क्या होती है। तो अब हमने जो है हम अपने टेबल में जाना है जो कि हमें क्वेश्चन में दिया होगा क्रिटिकल वैल्यू का टेबल, और हमने फाइव परसेंट क्रिटिकल वैल्यू में देखना है कि थ्री डिग्री ऑफ फ्रीडम की क्या वैल्यू है, ठीक है, वो वैल्यू हमने देखनी है। अगर वो वैल्यू जो है वो chi square से बड़ी होगी, दूसरे लफ्ज़ों में अगर chi square की वैल्यू उस टेबल में दी गई वैल्यू से छोटी होगी, इसका मतलब है ये हाइपोथेसिस बिल्कुल सही है, यानी जो हमें क्वेश्चन में बताया गया कि इतने राउंड इतने रिंकल है वो बिल्कुल सही बात है, ठीक हो गया। तो इस केस में हमारी chi square की वैल्यू जो है वो क्रिटिकल वैल्यू से छोटी है, ठीक है, आप लोग क्रिटिकल वैल्यू को टेबल से देख सकते हैं, तो इसलिए हम इस केस में कहेंगे कि हाइपोथेसिस बिल्कुल सही है। तो इस तरह से हमने जो है फाइंड आउट किया कि हमारा हाइपोथेसिस सही था गलत था using the chi square method, और हमें पता लगा कि ऑब्जर्व वैल्यू जो होती है वो क्वेश्चन में होती है, जबकि एक्सपेक्टेड वैल्यू जो होती है वो हम इस तरीके से क्रॉस करके प्रोपोर्शंस निकाल के फाइंड आउट करते हैं। तो अब हम जो है डिस्कस कर लेते हैं प्रॉब्लम नंबर थ्री पॉइंट इलेवन, ठीक है। तो सबसे पहले हम इसकी मिल के स्टेटमेंट पढ़ते हैं। आप लोग बुक से स्टेटमेंट अपने सामने खोल के रखिएगा। तो उसकी स्टेटमेंट ये है कि Mendel test crossed pea plants grown from the yellow round F one seeds. इसमें जो बहुत इंपॉर्टेंट बात है ना वो ये है कि हमने सवाल को सही से पढ़ना है और इसमें क्वेश्चन में आ रहा है ग्रोन फ्रॉम, ठीक है। ग्रोन फ्रॉम का मतलब है कि वो pure yellow red yellow round नहीं थे, बल्कि उनको येलो बल्कि वो येलो राउंड पेरेंट्स की प्रोजेनी थी। तो प्रोजेनी थी, इसका मतलब ये हुआ कि वो हेट्रोजाइगस थे, वो होमोजाइगस नहीं थे, ठीक है। तो इसमें उसने बताया ग्रोन फ्रॉम येलो राउंड यानी हेट्रोजाइगस हो गया, two plants grown from green wrinkle, ठीक है, ये भी ग्रोन फ्रॉम है लेकिन they were grown from green wrinkle, तो ग्रीन रिंकल रिसेसिव है, इसका मतलब है ये प्योर रिसेसिव ही है, क्योंकि कभी भी रिसेसिव जो होते हैं वो हेट्रोजाइगस नहीं हो सकते। हेट्रोजाइगस जो होते हैं वो सिर्फ डोमिनेंट वाले ही होते हैं, ठीक है, इंडिविजुअल्स। तो इसमें उसने बताया कि इसको क्रॉस कराया उसने इन दोनों इंडिविजुअल्स को, तो उसके पास thirty one yellow round, twenty six green round, twenty seven yellow round और ट्वेंटी सिक्स ग्रीन रिंकल्ड आए। तो वो पूछ रहा है कि are these results consistent with the hypothesis that seed colour and the seed texture are controlled by independent assorting genes each segregating two alleles, ठीक है। तो वो मेंडल्स के लॉ की बात करें कि क्या हमारे रिजल्ट्स मेंडल के लॉ के मुताबिक हैं या फिर नहीं है। तो ये एज it is हमारे, हमने जो, जब भी हमने कोई हाइपोथेसिस प्रूफ करना होता है तो उस पर हम जो होते हैं वो हम chi square का ही एनालिसिस यूज़ करते हैं, ठीक है? और chi square के लिए हमें एक ऑब्जर्व वैल्यू चाहिए होती है, एक एक्सपेक्टेड तो इस केस में हमें ऑब्जर्व वैल्यूज़ दे दी गई हैं thirty one twenty six twenty seven वगैरह वगैरह और हमने एक्सपेक्टेड वैल्यूज़ जो है वो फाइंड आउट करनी है, ठीक हो गया जी। तो जी अब हमने सबसे पहले क्या करना है, सबसे पहले हमने क्रॉस करना है। अब हमें पता है राउंड येलो और रिंकल ग्रीन का क्रॉस कराया तो राउंड येलो हमें ग्रोन फ्रॉम के वर्ड से पता लग गया कि वो हेट्रोजाइगस है। तो हमने लिखा राउंड येलो में capital R small R capital Y small Y और रिंकल ग्रीन में हमने सारे जो थे वो स्मॉल लिख लिए। और हमने फिर जो है वो गैमेट्स बनाए, हमें पता है गैमेट्स में हमने हर ट्रेट के लिए यानी शेप और कलर के लिए हमने हर ट्रेट के लिए एक एक जीन लेके उसे कंबाइन करना है। यानी पहले गैमेट में कैपिटल आर कैपिटल वाई, दूसरे गैमेट में शेप वाले को स्मॉल कर दें यानी स्मॉल are और कैपिटल वाई, तीसरे गैमेट में राउंड वाला ले लें यानी कैपिटल आर लेकिन कलर के लिए स्मॉल ले लें, और चौथे गैमेट में स्मॉल are small Y, ठीक है। और रिंकल सारे सेम है इसलिए उसमें एक कैपिटल आर के एक कैपिटल वाई आएगा, तो उसमें हम एक ही गैमेट कंसीडर करेंगे और फिर इस एक गैमेट को हम राउंड येलो के चारों गैमेट से बारी बारी कंबाइन करेंगे और चारों इंडिविजुअल्स हमने लिख लिए, ठीक है। अब हमारे पास फोर इंडिविजुअल्स आए हैं और हमने प्रोपोर्शंस निकाल लिए, तो हमने देखा कि ये चारों जो है वो डिफरेंट है। पहला राउंड येलो है, दूसरा रिंकल्ड येलो है, तीसरा राउंड ग्रीन है, तीसरे में आर कैपिटल है और वाई जो है वो स्मॉल है, यानी आर कैपिटल यानी राउंड, वाई दोनों स्मॉल यानी ग्रीन, राउंड ग्रीन है, और चौथे में सारे स्मॉल है यानी वो रिंकल्ड ग्रीन है। तो ये चारों डिफरेंट है, तो उसकी हमने हमने कहा कि ये जो चारों हैं इनकी प्रोबेबिलिटी इक्वल है, यानी चारों के इक्वल चांस है कि वो ऑकर हों। यानी जो फर्स्ट है राउंड येलो, तो फोर में से वन चांस है कि राउंड येलो आए, फिर फोर में से वन चांस है कि सेकंड वाला यानी रिंकल्ड ग्रीन आए, और फिर फोर में से वन चांस ये है कि हमारे पास जो है वो राउंड और ग्रीन आए, और फिर फोर में से वन चांस है कि रिंकल्ड और ग्रीन आए। तो ये जो चारों इंडिविजुअल्स आए हैं इन चारों का इक्वल चांस है, तो हमने कहा इन चारों का one by four, one by four, one by four, one by four इस तरह के टोटल फोर इंडिविजुअल्स हैं, उनमें से वन जो है वो ये वाला इंडिविजुअल है, capital R small R capital Y small है, वन जो है वो small R small R small Y small Y. तो इन सारों के लिए हमने वन बाय फोर जो है इसकी प्रोपोर्शन लिख ली। तो इसी को प्रोपोर्शन को यूज़ करते हुए हमें पता है इसके बाद जो नेक्स्ट स्टेप होता है वो हमने जो होता है टोटल वैल्यू निकालनी होती है जी। तो टोटल वैल्यू इसमें जो हमारे पास आ रही है ट्वेंटी, जो हमारे पास क्वेश्चन में ऑब्जर्व वैल्यूज़ दी हुई है इनको प्लस करेंगे ताकि हमारे पास टोटल इंडिविजुअल्स आ जाएँ, तो वो वैल्यू हमारे हमारे पास आती है वन बाई टेन, ठीक है। और इस केस में हमने अब देखें आप लोग आगे मैंने एक दो रोज़ बनाई है, पहले में मैंने ऑब्जर्व लिख लिया कि सारी ऑब्जर्व वैल्यूज़ कौन कौन सी हैं, दूसरे में मैंने एक्सपेक्टेड लिख लिया। तो एक्सपेक्टेड में चूँकि टोटल भी सेम है यानी टोटल वन बाई टेन ही सब में यूज़ होना है, और ये हमने सब सब इंडिविजुअल्स के लिए वन बाई फोर ही है ना, तो सबका एक्सपेक्टेड यही होगा one by four multiply by one by ten. ये आप लोग देख रहे हैं एक्सपेक्टेड के आगे मैंने ब्रैकेट में लिखा हुआ है one by four multiply by one hundred and ten.
यानी सारे इंडिविजुअल्स की एक्सपेक्टेड वैल्यू यही है कि सारे इंडिविजुअल्स की प्रोबेबिलिटी यही है कि टोटल 110 इंडिविजुअल्स में से वन बाय फोर चांसेस हैं कि राउंड येलो आए, वन बाय फोर चांसेस हैं कि रिंकल्ड येलो आए, वन बाय फोर चांसेस हैं कि राउंड ग्रीन आए और वन बाय फोर चांसेस हैं कि रिंकल ग्रीन आए। One by four means twenty five percent, ठीक है, क्योंकि आप वन बाय फोर की अगर परसेंटेज निकालना चाहें तो आप लोग कैलकुलेटर पे वन बाय फोर को डिवाइड करें और जो आंसर है इसको हंड्रेड से मल्टीप्लाई करें ना तो ट्वेंटी फाइव आएगा। वैसे ही मैं जनरल बात बता रही हूँ कि वन बाय फोर मीन्स कि ट्वेंटी फाइव परसेंट चांसेस हैं। तो वन हमने वन बाय फोर को वन टेन से मल्टीप्लाई किया तो हमारे पास जो वैल्यू आई वो हमारे पास नंबर आ गया कि जी twenty seven point five individuals जो हैं वो हमारे क्रॉस के मुताबिक एक्सपेक्टेड हैं कि इतने इंडिविजुअल्स जो हैं वो राउंड येलो हों, इतने ही रिंकल्ड येलो हों और इतने ही सो ऑन, ठीक है। तो अब हमारे पास हर करेक्टर के लिए ऑब्जर्व वैल्यू भी आ गई, एक्सपेक्टेड वैल्यू भी आ गई है। तो इसके बाद हमें पता है हमने जस्ट जो है वो फार्मूला लगाने का स्क्वायर का कि हमें पता है chi square का फार्मूला होता है observe value minus expected value उसका स्क्वायर ओवर एक्सपेक्टेड वैल्यू। तो हमने हर करेक्टर के लिए यानी round yellow, wrinkle yellow, round green, wrinkle green के लिए ये सारी वैल्यूज़ डाल देनी है, observe minus expected square over expected. तो इन सबको जब हमने आंसर्स निकाले, इनको सम किया तो उसका आंसर हमारे पास zero point six one four आया प्रोबेबिलिटी, ठीक है। यानी chi square की जो वैल्यू थी वो हमारे पास zero point six one four आई है। तो इस तरीके से हमने कहा कि जी इसका जो प्रोबेबिलिटी है वो हमारे पास क्रिटिकल वैल्यू से ये वैल्यू जो थी वो छोटी थी, तो हमने कहा कि so our hypothesis is expect accepted, ठीक हो गया जी। तो इस तरीके से हमें पता लगा। अच्छा, ये आप लोगों को एक बात ज़रूर मैं बताना चाहूँगी कि ये जो वैल्यूज़ है ना ये मैंने एज it is copy से लिखी हुई है, तो आप लोगों ने इसे कैलकुलेट ज़रूर करना है। chi square है ना, यानी सारे इंडिविजुअल्स की ऑब्जर्व और एक्सपेक्टेड मैंने बिल्कुल सही लिखी हुई है, ठीक है। लेकिन आप लोगों ने फिर भी इसको कैलकुलेट ज़रूर करना है, इससे आपकी प्रैक्टिस भी होगी और अगर खुदा न खास्ता इसमें कोई गलती वगैरह हुई तो वो भी जो है वो निकल जाएगी। तो इस तरीके से हमने जो था देखा कि किस तरह हमने ऑब्जर्व वैल्यू हमें क्वेश्चन में दी गई थी, एक्सपेक्टेड हमने निकाली और हमने देखा कि हमारा हाइपोथेसिस ये वाला भी ट्रू था। दूसरे लफ्ज़ों में हमारी दोनों जीन्स जो है वो इंडिपेंडेंटली असॉर्ट हो रही हैं। तो अब हम 3.13 क्वेश्चन कर लेते हैं। ये सारे क्वेश्चन हम देख रहे हैं कि chi square से रिलेटेड ही हैं, ठीक है जी। तो क्वेश्चन नंबर 3.13 में वो हमसे यही कहता है कि हमारे पास जो है वो टॉल और ड्वार्फ इंडिविजुअल्स हैं, उसका उन्होंने क्रॉस कराया है, ठीक है। और जो हमारे पास रिजल्टिंग इंडिविजुअल आया है फर्स्ट क्रॉस से, उसको उसने टेस्ट क्रॉस कराया, ठीक है। टेस्ट क्रॉस का मतलब होता है कि जो भी हमारे पास इंडिविजुअल है उसको हम रिसेसिव से जो है वो क्रॉस कर दें, ठीक है। तो यहाँ पे एक टेस्ट क्रॉस भी इन्वॉल्व है। अगर हम इसकी स्टेटमेंट पढ़ें, perform a chi square test to determine if an observed ratio of thirty ratio thirty tall ratio twenty dwarf, यानी इसने ऑब्जर्व रेशो सीधी साधी बता दिया कि थर्टी टॉल है और ट्वेंटी ड्वार्फ है, ठीक है, is consistent with the expected value of one ratio one. तो इधर इसने एक्सपेक्टेड भी बता दिया और क्रॉस हमें दिया है capital T small D cross small D small D, ठीक है। यानी स्टेप टू से इसने क्वेश्चन में हमें बता दिया क्रॉस क्या है, ठीक है।
तो अब हम से फिर हम यहाँ पे हम शुरू से ही स्टार्ट करते हैं। अब हमें ऑब्जर्व वैल्यू बता दी गई है, एक्सपेक्टेड हमें बता दी गई है, लेकिन फिर भी हम इसे ज़रूर निकालेंगे और इसे हम एक हिंट यही लेंगे कि वन रेशियो वन यानी फिफ्टी फिफ्टी दोनों का चांस है, हाफ ऑफ चांस है दोनों इंडिविजुअल्स के होकर होने का। तो स्टेप वन लिया हमने जिसमें कि कैपिटल डी कैपिटल डी यानी टॉल और स्मॉल डी स्मॉल डी यानी ड्वार्फ को क्रॉस कराया है। तो हमारे पास जो फर्स्ट स्टेप से इंडिविजुअल आया वो हमारे पास टॉल ही था, यानी कैपिटल डी स्मॉल डी, और वो हेट्रोजाइगस था। इस हेट्रोजाइगस इंडिविजुअल को हमने स्टेप टू में रिसेसिव वाले से क्रॉस कराया जी। तो जब हमने इसे रिसेसिव वाले से क्रॉस कराया तो हमने इसके गैमेट्स बनाए। जो कैपिटल डी और स्मॉल डी है उसके गैमेट्स इसी तरह बनेंगे, वो दोनों डिफरेंट हैं, तो एक कैपिटल डी गैमेट बनेगा, एक स्मॉल डी गैमेट बनेगा, इसके दो गैमेट्स बनेंगे। और जो हमारे पास ड्वार्फ वाला है यानी स्मॉल डी स्मॉल डी है, वो दोनों सेम है उसके गैमेट, यानी दोनों स्मॉल है तो उसका एक ही गैमेट बनेगा यानी स्मॉल डी। तो इसको हम जब बारी बारी इनको स्मॉल डी को पहले कैपिटल डी के साथ जोड़ेंगे और फिर स्मॉल डी को स्मॉल डी के साथ जोड़ेंगे तो हमारे पास दो इंडिविजुअल्स आएंगे। एक टॉल है हेट्रोजाइगस यानी कैपिटल डी स्मॉल डी और दूसरा जो है वो ड्वार्फ है स्मॉल डी स्मॉल डी, ठीक है। तो ये हमारे पास इंडिविजुअल दो इंडिविजुअल्स आ रहे हैं इसके रिजल्ट में, और इसे हम रिजल्ट ये अखज़ करेंगे कि इन दोनों के इक्वल चांसेस हैं, यानी वन बाई टू चांस है कि इंडिविजुअल ड्वार्फ हो और वन बाई टू चांस है यानी individual oh sorry one by two chance है इंडिविजुअल टॉल हो, वन बाई टू चांस है कि इंडिविजुअल ड्वार्फ हो। अब आप लोग सोच रहे होंगे टू कहाँ से है, तो ये भी हल्का सा मैं बता देती हूँ। वैसे तो ये इजी सी बात है कि अब देखिए दो इंडिविजुअल्स आए हैं ना और फिर हमने हर एक की प्रोबेबिलिटी बतानी है, तो मैं यही कहूँगी ना कि दो में से वन चांस है कि टॉल हो और दो में से वन चांस है कि ड्वार्फ हो। जैसा कि हम देख रहे हैं दो इंडिविजुअल्स हैं, उनमें से एक टॉल है एक ड्वार्फ है, तो इसी के मुताबिक हमने ये रेशो बनाई है। तो अब हमने सबसे पहले इसके बाद हमें नेक्स्ट स्टेप हमें पता ही है कि टोटल इंडिविजुअल्स निकालने होते हैं, तो हमें पता है ऑब्जर्व वैल्यू थर्टी और ट्वेंटी है, तो उसको प्लस करेंगे तो फिफ्टी आ जाएगा। तो फिफ्टी आ जाएगा तो फिफ्टी को हमने, हमें पता है वन बाई टू चांस है कि टॉल हो, तो one by two multiply by total, तो हमारे पास जो आंसर आएगा वो है ट्वेंटी फाइव। इसका मतलब है ट्वेंटी इंडिविजुअल्स टॉल होंगे। और फिर वन बाई टू यानी ड्वार्फ के लिए one by two multiply by fifty, यानी फिफ्टी में से जो वन बाई टू इंडिविजुअल्स हैं, in other words twenty five individuals fifty में से जो है वो ड्वार्फ है और ट्वेंटी टू जो है वो टॉल है। और ये वैल्यू हमने वन बाई टू से मल्टीप्लाई करके निकाली और वन बाई टू हमें क्रॉस करके प्रोपोर्शंस निकाल के पता लगी थी। तो अब हमारे पास जो है वो टॉल और ड्वार्फ के लिए ऑब्जर्व वैल्यू भी आ गई है और एक्सपेक्ट एक्सेप्टेड वैल्यू भी आ गई, एक्सपेक्टेड वैल्यू, ठीक है। तो इसको हमने फॉर्मूले में डालना है एज it is chi square फॉर्मूले में, और हमने इसका आंसर निकालना है। तो जिसका आंसर काई स्क्वायर का टू आएगा। उसके बाद हमने अपने टेबल से फाइव परसेंट क्रिटिकल वैल्यू देखनी है। यहाँ मैंने डिग्री ऑफ फ्रीडम नहीं लिखा, I don't know miss हो गया। डिग्री ऑफ फ्रीडम यहाँ प्रोबेबली वन होगा क्योंकि यहाँ दो इंडिविजुअल्स इन्वॉल्व हैं, तो टू माइनस वन हमारे पास वन आएगा। तो खैर इसकी हम क्रिटिकल वैल्यू देखेंगे, उसको इस काई स्क्वायर से हमने कंपेयर किया तो हमने देखा कि जो काई स्क्वायर की वैल्यू थी वो हमारी क्रिटिकल वैल्यू से कम थी, तो हमने कहा हमारा हाइपोथेसिस बिल्कुल सही है। यानी जो हमारे पास क्रॉस के नतीजे में कैपिटल डी स्मॉल डी और स्मॉल डी स्मॉल डी को जब हम क्रॉस कराते हैं तो हमारे पास थर्टी टॉल और ट्वेंटी ड्वार्फ प्लांट्स आते हैं, ये बात बिल्कुल सही है। तो इस तरीके से हमने काई स्क्वायर से जो था वो अपना थर्ड टेस्ट भी कर लिया।
इसी तरह हम जल्दी से लास्ट क्वेश्चन को भी देख लेते हैं, जिसमें हमारे पास दो सीड्स इन्वॉल्व हैं। ये हम three point one four question की बात कर रहे हैं। इसमें हमारे पास दो जो है वो जो है वो फिनोटाइप्स इन्वॉल्व हैं, एक ट्रायंगुलर पर्स है और एक हमारे पास ओवाइड पर्स है। तो हमने जो है इन दोनों के दरमियान क्रॉस कराया है, हमने ट्रायंगुलर सीड्स के दरमियान क्रॉस कराया और ओवाइड सीड्स के दरमियान क्रॉस कराया, तो जो एफ़ वन हमारे पास आ रही है वो सारी ट्रायंगुलर है, ठीक है। तो उसके बाद हमने इस एफ़ वन को इंटर क्रॉस कराया, यानी उनको सेल्फ फर्टिलाइज कराया, तो हमारे पास जो ऑब्जर्व आ रही है वैल्यूज़ वो है हमारे पास सेवेंटी टू ट्रायंगुलर है और एट हमारे पास अवॉइड है। ये मैं क्वेश्चन से बोल रही हूँ, ठीक है। तो उसके बाद वो पूछ रहा है कि are these result consistent with the hypothesis that capsule shape is determined by single gene with two alleles, ठीक है, single gene with two alleles. तो इसके बाद जब भी हमने किसी हाइपोथेसिस को सॉल्व करना हो तो हमने जो स्काई के जो है वो लगाना होता है। तो इसमें भी हमने इसी तरह किया कि हमारे पास एक ट्रायंगुलर है और एक अवॉइड है, दो इंडिविजुअल्स हैं। इनको पहले हमने जैसे कि क्वेश्चन में बताया गया कि दो होमोजाइगस को क्रॉस कराया, यानी ट्रायंगुलर और अवॉइड। तो जो हमारे पास फर्स्ट में इंडिविजुअल्स आए हैं कैपिटल टी स्मॉल टी, जैसा कि हमें क्वेश्चन में बताया गया कि वो सारे ट्रायंगुलर हैं। उसके बाद हमने उसे सेल्फ फर्टिलाइज कराया है। क्वेश्चन में वर्ड यूज़ हुआ है कि they are self breed या दे वर इंटर क्रॉस्ड, यानी इनको आपस में क्रॉस कराया कैपिटल टी और स्मॉल टी को, तो हमने जो है वो उसके गैमेट्स बनाए हैं, ठीक है। और गैमेट्स बनाने के बाद जब हमने उसके रिजल्ट्स लिखे तो यहाँ मैंने डायरेक्ट रिजल्ट्स लिखे हुए हैं। तो हमारे पास जो है वो चार इंडिविजुअल्स आ रहे हैं, जैसे कि हमने पढ़ा पहले कि फर्स्ट थ्री जो है अगर हम फिनोटिपिकली देखें, अगर जीनोटिपिकली देखें यानी जीन टाइप के तौर पे, तो जो कैपिटल टी कैपिटल टी है वो वन बाय फोर है, जो कैपिटल टी और स्मॉल टी है वो टू बाय फोर है, यानी इन फोर इंडिविजुअल्स में से दो जो है वो कैपिटल टी स्मॉल टी है तो वो टू बाय फोर है, और जो स्मॉल टी स्मॉल टी है वो भी वन बाय फोर है क्योंकि वो भी एक ही है। लेकिन अगर हम फिनोटिपिकली बात करें यानी फिजिकल अपीयरेंस में, तो फर्स्ट थ्री जो है वो ट्रायंगुलर है, तो हम कह सकते हैं three by four are triangular, और एक जो है वो वाइड है, तो हम कह सकते हैं one by four is ovoid. तो इसके बाद हमने टोटल नंबर ऑफ इंडिविजुअल हमें क्वेश्चन में दिए गए हैं कि एट्टी टोटल है, तो हमने जो है वो थ्री बाय फोर हमें पता है एटी में से थ्री बाय फोर जो है वो ट्रायंगुलर है, तो हमने मल्टीप्लाई करके वैल्यू निकाली कि सिक्सटी ट्रायंगुलर है, और हमें पता है टोटल एटी में से वन बाय फोर जो है वो, जैसा कि हमने प्रोपोर्शन निकाली है, वन बाय फोर जो है वो अवॉइड है, तो हमने निकाला one by four multiply by eighty, तो आंसर है हमारे पास ट्वेंटी। तो इस तरह हमें पता लग गया कि एक्सपेक्टेड ये है कि सिक्सटी ट्रायंगुलर हो और ट्वेंटी अवॉइड हो, जबकि हमारे क्वेश्चन में जो है ऑब्जर्व वैल्यू भी दी गई है। तो डायरेक्टली हमने जो है वो chi square के फॉर्मूले में जो ये सारी वैल्यूज़ डालनी है, observe value minus expected value square over expected value, तो हमारे पास जो आंसर आएगा वो है नाइन पॉइंट सिक्स। और इसको हमने दोबारा से जो है वो अपनी क्रिटिकल वैल्यू से कंपेयर करना है, तो ये वैल्यू जो होगी प्रोबेबली प्रोबेबली ये जो है हमारी critical value five percent critical value से छोटी होगी, तो हम कहेंगे हमारे हाइपोथेसिस जो है एक्सेप्ट हो गए। तो जी आज की वीडियो में हमने जस्ट यही सीखा कि किस तरह से हम जो है जब भी हमने हाइपोथेसिस को किसी को प्रूव करना हो तो हमने chi square की एनालिसिस करनी होती है।
और chi square की एनालिसिस करने के लिए हमें दो चीज़ें चाहिए होती हैं, एक ऑब्जर्व वैल्यू और एक एक्सेप्टेड वैल्यू। एक जो ऑब्जर्व वैल्यू होती है वो हमें क्वेश्चन में दी होती है और जो एक्सपेक्टेड वैल्यू होती है वो हमने सारे क्रॉस बड़े ही ध्यान से कराने होते हैं, जैसे जैसे हमें क्वेश्चन में गाइड किया होता है वैसे वैसे हम क्रॉस कराते हैं। और फाइनली जब हमारे पास इंडिविजुअल्स आ जाते हैं तो हम जस्ट सिंपल काउंटिंग और फ्रैक्शनिंग के ज़रिए उसकी फ्रैक्शंस बनाते हैं कि कितने परसेंट जो है वो हर एक के प्रोपोर्शन बन रहे हैं, वन बाय फोर बन रहे हैं, थ्री बाय फोर बन रहे हैं। और फिर उस वैल्यू को जब हम टोटल इंडिविजुअल से मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारे पास जो है वैल्यू के फॉर्म में आ जाता है कि इतने नंबर ऑफ़ इंडिविजुअल्स जो हैं वो राउंड होंगे, इतने नंबर ऑफ़ इंडिविजुअल्स रिंकल्ड होंगे, जो भी जिस चीज़ की भी हम बात कर रहे हैं। तो I hope you like this video, I hope you understand. Thank you so much, bye bye.